माहिष्मती के पन्नों में नई किरदार की एंट्री। क्या ये एक्टर स्टैब्लिश कर पाएंगे इस फर्स्ट टाइम एवर कैरेक्टर को लोगों के दिलों में? स्वागत है आपका Bollygrad Studioz में, मैं हूं आपकी होस्ट श्रुति। bahubali 3 एक ऐसी फिल्म का नाम है जिसे किसी इंट्रोडक्शन या किसी डिस्क्लेमर की जरूरत नहीं है। फिल्म का नाम सुनते ही कान खड़े हो जाएंगे। ये नतीजा है उस इम्पैक्ट का जो सीरीज की पिछली फिल्मों ने ऑडियंस के दिलों पर किया है। उस साल क्या छोटे क्या बड़े, हर एक के पास bahubali से जुड़ी कोई ना कोई चीज दिखी जाती थी। कपड़े, हेयर स्टाइल, ड्रॉप, कुछ नहीं तो फिल्म के गाने या डायलॉग्स। जिन्होंने फिल्म को पसंद नहीं किया था उनकी भी जुबान पर इसका ही नाम था। और यही कारण है कि bahubali 3 में छोटे से छोटा रोल पे सजना भी किसी रहमत से कम नहीं है। ऐसे में कुछ ऐसे सितारों की किस्मत खुलती नजर आ रही है जिनकी ये फिल्म शायद किस्मत पलट सकती है। कौन और किस किरदार में, जानने के लिए हमारे वीडियो को अंत तक जरूर देखिएगा और अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर भी करिएगा। जैसा कि हम आपको बता चुके हैं कि मेकर्स ने Webseries bahubali 3 पर अपना काम शुरू कर दिया था, लेकिन फिर प्लान में चेंजेस हो गई और शायद अब ये फिल्म के रूप में ही लोगों को देखने को मिले। इस Webseries टर्न फिल्म में शिवगामी का किरदार कौन निभाएगा ये तो हमने आपको बता दिया, लेकिन उनके अलावा हमारे पास एक और किरदार की खबर है और वो है स्कंदा दास, जिसके रोल निभाएंगे राहुल बोस। आप जरूर जानना चाहते होंगे कि आखिर ये दोनों हैं कौन, तो चलिए पहले कैरेक्टर से शुरुआत करते हैं, उसके बाद एक्टर पर आएंगे। आफ्टर ऑल एक रोल ही तो एक्टर की पहचान होती है, है ना? तो स्कंदा दास एक न्यू कैरेक्टर है जो अभी तक bahubali सीरीज में नहीं गया है। ये छोटी जात के बड़े उसूल रखने वाला एक आदमी है जिसे आम जनता तो बेहद प्यार करती है, लेकिन राजसी लोगों को इससे सख्त चिढ़ है। bahubali 3 में ये किरदार बहुत अहम होने वाला है। तो अब बात करते हैं उनकी जो उस कैरेक्टर को प्ले करने वाले हैं, यानी कि राहुल बोस। पहचाना नहीं? अरे फिल्म चैन खुली की मैन खुली में हमारे करण के partner in crime cricketer Varun. जी हाँ, वैसे तो राहुल ने अपने करियर में कई फिल्म्स की हैं, उनकी एक्टिंग के कई फैंस भी हैं, लेकिन उनका कोई भी स्टैंड अलोन फिल्म कमाल करके नहीं दिखा पाई, इसलिए उन्हें आज भी सपोर्टिंग एक्टर्स में ही गिना जाता है। ऐसा होना लाजमी भी है क्योंकि उस समय में एक्टर्स एक्टिंग के दम पर कम, फेस और फैंडम के दम पर ज्यादा हिट हुआ करते थे। लेकिन अब समय बदल चुका है और शायद इसी का सबूत है कि bahubali 3 जैसी इतनी बड़ी प्रोजेक्ट में राहुल बोस को काम मिला है। इसके लिए वो काफी एक्साइटेड भी हैं और कड़ी मेहनत भी कर रहे हैं। अपने इस किरदार के लिए फेक बियर्ड चुनने के बजाय उन्होंने रियल बियर्ड ग्रो किए हैं ताकि उनका कैरेक्टर ज्यादा से ज्यादा रियल लगे। लेकिन आपको बता दें कि उनका ये सफर इतना आसान नहीं होने वाला है, क्योंकि हो सकता है इस फिल्म का बजट बढ़ाया जाए और ऐसे में राहुल बोस को रिप्लेस करके किसी बड़े एक्टर को रखना के भी चांसेस है।
हम तो यही चाहेंगे कि may the best one be selected. आपको क्या लगता है कि क्या राहुल इस रोल को निभा पाएंगे? और अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करिएगा और फिल्मी दुनिया से जुड़ी ऐसी ही खबरें जानने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब भी करिएगा। और हम फिर हाजिर होंगे एक नए वीडियो के साथ।